नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए यहाँ पे जो यूबीटीआर है उसने समूह घ के जो पदों के लिए सैंतीस पदों के लिए आवेदन मांगे गए थे, जिसकी इसने जो प्रवेश परीक्षा थी वो 2 फरवरी 2020 को प्रस्तावित करी थी, तो अब निर्धारित हो चुकी है। इसका जो पेपर होने वाला है 2 फरवरी 2020 को होने वाला है, 10 बजे से लेकर 12 बजे तक। और इसके लिए इन्होंने प्रवेश पत्र भी जारी कर दिए गए हैं, जो आप यूबीटीआर की साइट से आप निकाल सकते हैं। मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि आपको कैसे निकालना है और आप कैसे अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हैं। तो पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। उससे पहले जान लेते हैं इन्होंने लिखा क्या है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड नैना नैनीताल में समूह घ के अंतर्गत विज्ञापन संख्या ये दे रखी है, दिनांक 9 दिसंबर 2019 के माध्यम से सैंतीस पदों हेतु ऑनलाइन जो आवेदन पत्र मांगे गए थे और जो आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि रखी थी वो रखी थी इनकी 4 जनवरी 2020 को निर्धारित करी गई थी, ठीक है। तो इन्होंने बोल रखा है कि इनकी जो परीक्षा है वो 2 फरवरी 2020 को प्रातः 10 बजे से लेकर 12 बजे तक आयोजित की जाएगी। और इन आवेदन करने वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने यहाँ पे आवेदन किया था वो वेबसाइट यानी कि W W W dot U B T R dot in पे जाके आप जाएंगे तो वहाँ से आप अपना जो प्रवेश पत्र है वो डाउनलोड कर सकते हैं। या तो आप यहाँ पे विजिट करिए, यहाँ पे यहाँ पे W W W dot U B T R G D dot in पर अगर डाउन विजिट करेंगे तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे तो ये जो प्रवेश परीक्षा प्रवेश पत्र है वो 18 जनवरी को आ चुके हैं, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका जो आपका पेपर होगा वो होगा आपका 2 फरवरी 2020 से ले को 10 बजे से लेकर 12 बजे तक इसका पेपर होगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है स्टेप बाय स्टेप देख, ठीक है। तो देखिए जो सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पे या भी आपने गूगल खोलना है, उस पर आपको टाइप करना है यूबीटीआर, ठीक है। जैसे कि आप यूबीटीआर टाइप करेंगे उसके बाद आपका जो नेक्स्ट पेज खुलेगा उसके बाद आपको उस पर जो यूबीटीआर का ऑप्शन बना होगा वहाँ पे एक ऐसा खाना करके यहाँ पे यूबीटीआर का ऑप्शन बना होगा, उसमें यहाँ पे न्यू लिखा है, तो आप उसको क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज खुल जाएगा जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। जैसे ही आप ये पेज खुलेगा तो आपको यहाँ पे डेट ऑफ रिटर्न एग्जामिनेशन यानी कि यहाँ पे आपको क्लिक करना है, click here to download admit card, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे अपना क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया पेज ओपन होगा जो इस टाइप का होगा जो आपके यहाँ पे स्क्रीन पे शो अप हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चाहें तो बाय रोल नंबर भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको, और आप चाहें तो रजिस्ट्रेशन नंबर से और डेट ऑफ बर्थ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालिए, या तो सिर्फ आप अपना, अगर आपको रोल नंबर पता है तो सिर्फ आप अपना रोल नंबर डालिए, तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो ध्यान रखने वाली बात सिर्फ ये है, अगर आप अपना जो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन के द्वारा कर रहे हैं तो आपको यहाँ क्लिक करना है।
अगर आप डेट और रोल नंबर के द्वारा कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे करेंगे तो जो आपको यहाँ पे ब्लैक पॉइंट दिख रहा है वो आपका जो ब्लैक पॉइंट है वो बाय रोल नंबर पे आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद अगर रोल नंबर से करेंगे तो आपको यहीं पे क्लिक करके आपका सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपका वो जो एडमिट कार्ड है वो शो अप हो जाएगा और डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आगामी ये जो परीक्षा होने वाली है माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड की ओर से समूह घ के पदों पर सैंतीस पदों के जो सैंतीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया होने वाली है, उसके लिए अभी से आप सभी को आगामी बहुत ढेर सारी शुभकाम शुभकामनाएं। आपका जो पेपर होने वाला है वो बहुत अच्छे तरीके से जाए, बहुत अच्छे तरीके से करके आइएगा, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है, तो सारे क्वेश्चन अच्छे से अटेंड करने की कोशिश करिएगा। और उम्मीद ये करिएगा जो आपका जो उसका रिटर्न पेपर होके आएगा उसमें लगभग 90 या 85 से अबव 85 प्लस आप उसमें स्कोर करने की कोशिश ज़रूर करिएगा, क्योंकि 85 पिछले बार भी गई थी मिनिमम जो आपकी मेरिट है, तो इस बार भी 85 प्लस करके ज़रूर आइएगा, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं है और आप अच्छे से पढ़ के जाओगे तो इसका पेपर भी बहुत अच्छा आता है। UBTR है, यूके ट्रिपल एस सी नहीं है, ये UBTR है तो अच्छा पेपर आता है, इसका पेपर आप अच्छे से करके आइएगा, ठीक है। तो wish you all the best once again study with aim की ओर से धन्यवाद।